नमस्कार दर्शकों, मैं हूं dr Tanvi Mayur Patel, endocrinologist, hormone विशेषज्ञ डॉक्टर मुंबई से। endocrinologist डॉक्टर्स diabetes के भी स्पेशलिस्ट होते हैं और diabetes के स्पेशलिस्ट होने की वजह से मुझे बहुत से पेशेंट की क्वेरी आ रही है ये व्हाइट फंगस और ब्लैक फंगस के बारे में। मैंने हाल ही में एक नया वीडियो बनाया था ब्लैक फंगस के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ऊपर एक लिंक दिया है, आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए, आपको वो ब्लैक फंगस का वीडियो दिखने में आ जाएगा। अभी पिछले चौरा, अ, 48 आवर्स के अंदर एक व्हाइट फंगस के नए केसेस आए हैं, स-, मामले सामने आए हैं। तो लोग और भयभीत हो चुके हैं कि ये ब्लैक फंगस तो था, अब ये व्हाइट फंगस क्या है। और मीडिया में भी ब्लैक एंड व्हाइट फंगस का कहर, ऐसे बहुत सारे वीडियोस आ रहे हैं। तो सोचा यही टॉपिक पे आपके लिए एक जानकारी भरा वीडियो बनाऊं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। तो सबसे पहले ये फंगल इन्फेक्शन जो है, ओके, चाहे वो ब्लैक फंगस हो या व्हाइट फंगस हो, सबसे पहले ये बात समझ लीजिए कि ये फ-, जो बीमारियां हैं ये कोई नई बीमारी नहीं है। जी हाँ, कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन हमारे पूरे विश्व के लिए एक नया बीमारी है, लेकिन ये फंगल इन्फेक्शन सालों साल से चले आ रही बीमारियां है, ओके। लेकिन प्रॉब्लम ये थ-, आ रही है कि ये जो कोविड नाइन्टीन के जो मरीज़ है उनके शरीर के अंदर ये इन्फेक्शन बहुत जल्दी ते-, तेज़ी से बढ़ते जा रहा है और जो और कॉम्प्लिकेशंस की तरफ खींच के जा रहा है। कोविड नाइन्टीन अपने आप में इतनी कोई जानलेवा बीमारी नहीं है, लेकिन जब भी ये फंगस, चाहे ब्लैक हो या वाइट हो, ये फंगस का जो कोई इन्फेक्शन आ जाता है तो मोर्टालिटी रेट यानी मृत्यु दर काफ़ी बढ़ जाता है। इसीलिए स्वाभाविक सी बात है लोगों का इसके बारे में डरना भी एक, एक म-, स्वाभाविक सी बात है। तो चलिए, क्या है ये व्हाइट फंगस? सबसे पहले व्हाइट फंगस को मेडिकल भाषा में कैंडिडा एल्बिकन्स और कैंडिडा ऑरिस, ये दो वैरायटी है जो सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन के मरीजों को पाई जा रही है। इसमें कोविड, अ, इसमें कैंडिडा ऑरिस का ज़्यादा, अ, प्रचलित है। अभी कैंडिडा एल्बिकन्स, एल्बा, एल्बा का वर्ड जो है वो उसको लैटिन भाषा में वाइट कहते हैं, इसीलिए फंगस को व्हाइट फंगस के नाम से मीडिया में इसको जान रहे हैं। अभी ये जो कैंडिडा वाली जो, अ, फंगस जो है ये हमारे वातावरण में, चाहे पानी से लेके हम हवा बोले या तो फिर हमारी इवन चमड़ी के ऊपर ये फंगस पाई जाती है। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ यही है कि ये जो फंगस है अपने आप में नॉर्मल सिचुएशन में इन्फेक्शन नहीं कर पा रही है। जैसे ही हमारी इम्यूनिटी घटती है, कम होती है, ये फंगस अपने आप में बहुत ज़्यादा प्रभावी हो जाते हैं और तेज़ी से संक्रमण बढ़ाने लगते हैं। ये कैंडिडा जो वैरायटी है उसके कम से कम डेढ़ सौ से भी ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती है, अ, स्पीशीज उसकी पाई जाती है।
अभी ये जो फंगस है हमारे स्किन के ऊपर, हमारे जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी मुंह है, नाक है या और आपके जो फेफड़े है, फिर आपका जेनाइटल ट्रैक्ट यानी जो सेक्सुअल ट्रैक्ट है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, ये सभी जगह पे जहाँ जहाँ पे म्यूकस मेम्ब्रेन है वहाँ पे ये कैंडिडा और ये सभी फंगस का नॉर्मल सिचुएशन में भी ये पाई जाती है। जैसे कि मैंने बताया, ये इसके जो इन्फेक्शन है इसको सेकेंडरी इन्फेक्शन कह सकते हैं या तो अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन कह सकते हैं, जिसमें क्या होता है जैसे ही हमारी रोग प्रतिकारक क्षमता कम होती है ये इन्फेक्शन आना शुरू हो जाते हैं। अब चलिए जानते हैं कि किन किन मरीजों को ये फंगस के इन्फेक्शन होने की संभावना ज़्यादा है। सबसे पहले diabetes के मरीज़, जी हाँ, अगर खास करके अगर आपका diabetes कंट्रोल में नहीं है तो आपको ये इन्फेक्शन होने के चांस बहुत बढ़ जाते हैं। दूसरा है बड़े बुजुर्ग, बड़े बुजुर्गों में थोड़ी इन्फेक्शन उनकी फाइटिंग कैपेसिटी कम होती है, इसलिए वो लोग को भी ज़्यादा प्रोन है। फंगल इन्फेक्शन खास करके विमेन यानी औरतों में मर्दों से कंपेयर में थोड़ा ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है और ख़ास करके प्रेगनेंसी के दौरान ये फंगल इन्फेक्शन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बढ़ सकती है। अगर कोई औरत ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स ले रही है तो भी ये इन्फेक्शन होने के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ अगर आपने कोई स्टेरॉइड की दवा ले रहे हैं, जी हाँ, अभी क्या हो रहा है, इन्फेक्शन इतने इसलिए भी बाहर आ रहे हैं क्योंकि लोग अपने आप से सेल्फ मेडिकेट कर रहे हैं और खुद ही से स्टेरॉइड की दवा लेते जा रहे हैं। अगर स्टेरॉइड्स की दवा आप ले रहे हैं तो आपकी इम्यूनिटी पे उसका इम्पैक्ट होता है और आपको ये इन्फेक्शन होने के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। साथ में अगर आपको कोई इम्यूनोसप्रेसेंट वाली दवा ले रहे हैं या तो फिर आपको कोई और कोमॉर्बिड इन्फेक्शंस है, एचआईवी है, एड्स है, कैंसर से, कैंसर के पेशेंट है, या तो फिर ऑर्गन ट्रांसप्लांट जिसका किया हुआ है, जिनकी इम्यूनिटी को कम करते हैं हम by giving some immunosuppressant, immunomodulators दवाइयाँ देते हैं, तो ये सभी पेशेंट को ये फंगल इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। साथ ही साथ जो पेशेंट हॉस्पिटलाइज्ड है, हॉस्पिटलाइज में अगर आपका आप वेंटिलेटर पे है या तो फिर आपको पेशाब के लिए यूरिनरी कैथेटर लगाया है तो भी आपको ये इन्फेक्शन, जेनाइटल इन्फेक्शन होने के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। खास करके अगर आपने ऑक्सीजन की आप थेरेपी ले रहे हैं, अभी उसमें क्या हो रहा है, ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के अंदर लोग जो भी नल का पानी या तो दूषित पानी इस्तेमाल करते हैं, जैसे मैंने शुरू में बताया ये फंगस पानी में भी मौजूद है, तो ये दूषित पानी के वजह से भी आपको ये संक्रमण होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये तो हो गए ये कैंडिडा की जो वैरायटी है ये किन किन लोगों में होने के रिस्क बढ़ जाते हैं। अब चले जानते हैं कि कैंडिडा का जो इन्फेक्शन है ये कितने प्रकार का है।
ये कैंडिडा का इन्फेक्शन तीन चार प्रकार का है। आ, सबसे पहला इसका वैरायटी है, यह है क्यूटेनियस वैरायटी। क्यूटेनियस यानी स्किन, ये ये इन्फेक्शन चमड़ी के ऊपर होता है। चमड़ी के ऊपर जैसे मैंने शुरू में बताया, ये नॉर्मल सिचुएशन में भी ये इन्फेक्शन, ये हमारी चमड़ी के ऊपर ये फंगस पाई जाती है, लेकिन हमारी जब तक हमारी चमड़ी एक प्रोटेक्टिव लेयर के फॉर्म में है हमें इसका संक्रमण नहीं होता। लेकिन अगर कुछ कारणवश अगर आपकी चमड़ी टूटी है, जैसे कि अगर आपको बर्न हुआ है या तो कुछ में कुछ छाले आ गए हैं या तो कट गया है, ऐसे सब सिचुएशन में कैंडिडा का ये स्किन का इन्फेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा है। अब चलिए जानते हैं कि ये स्किन इन्फेक्शन अगर आपको होता है तो उसके लक्षण क्या-क्या है। सबसे पहला हो सकता है कि आपको एक रैश यानी एक जो खुजली आती है, रैशेस होता है, किसी किसी को लाल ब्लू कलर के उसमें एक पैचेस जैसे बन जाते हैं, स्किन पे खुजली आना, आपकी चमड़ी निकल सकती जिसको स्क्रैपिंग कहते हैं, स्केलिंग कहते हैं, चमड़ी का गिरना, ये सभी इसके लक्षण हो सकते हैं। अगर इसमें से आपको कोई भी लक्षण है तो साधारण तौर पे ये डॉक्टर, आपके जो स्किन के डॉक्टर है या तो और भी जो भी डॉक्टर आपको ट्रीट कर रहे हैं, ये देख के ही समझ जाते हैं कि ये फंगल इन्फेक्शन है, इसके लिए कोई खास हमें टेस्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन फिर भी अगर टेस्टिंग डॉक्टर को लगता है कि ज़रूरत है तो क्या कर सकते हैं, आपकी जो स्किन को हो उसको स्क्रैप करके उसको माइक्रोस्कोप के नीचे हम टेस्टिंग के लिए भेज सकते हैं। अगर आपको ये इन्फेक्शन आपके नाखून में आया है तो नेल को भी क्लिपिंग करके उसको हम टेस्टिंग के द्वारा जांच कर सकते हैं। या तो फिर अगर आपको हेयर यानी आपके बालों पे उसका इन्फेक्शन है तो हम हेयर को भी रिमूव करके उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देख सकते हैं और उसके द्वारा आपकी डायग्नोसिस पता चल सकती है। अगर आपको ऐसी कोई बीमारी आती है जिसको क्यूटेनियस candidiasis कहते हैं तो उन केस में हम साधारण तौर पे एक टॉपिकल क्रीम होती है जो क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। कीटोकोनाजोल हो जाता है, फिर क्लोट्रिमाजोल आती है, उसकी क्रीम्स आती है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कोई इतनी डेंजर वाली सिचुएशन नहीं है। दूसरी वैरायटी जो है वो है ओरल candidiasis यानी मुंह के अंदर। अभी ये ओरल candidiasis आपके मुंह में, आपके गाल पे, आपके ज़बान पे, आपके मसूड़ों पे इसका इन्फेक्शन आ सकता है, जिसको सादी भाषा में हम ओरल थ्रश भी कहते हैं। अभी इसमें क्या होता है कि आपके जो आपके ज़ुबान के ऊपर एक सफ़ेद रंग का पैच पाया जा सकता है जिसको ल्यूको पैच कहते हैं, वाइट कलर का पैच होता है। अगर आपको पैच है तो आपको हो सकता है कि आपको टेस्ट में आपका परिवर्तन आए, आपको खाना खाने में दिक्कत हो सकती है, कभी-कभार मुंह में से एक बदबू सी भी आ सकती है।
तो ये खास करके उन मरीज़ों में ज़्यादा होता है जिनका ओरल हाइजीन थोड़ा पुअर होता है, या तो फिर वो मसूड़े के लिए वो डेंचर का इस्तेमाल करते हैं तो भी ये इन्फेक्शन होने के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। तो ये हो गया ओरल कैंडिडियासिस की लक्षण। अभी इसको हम प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं? आपको आपका ओरल हाइजीन यानी मुंह का हाइजीन अच्छा रखना है, दांतों को अच्छे से साफ सफाई करनी है, चाहिए तो आप माउथ वॉश का इस्तेमाल कर सकते हैं, गार्गलिंग कर सकते हैं। तो ये सभी उसके प्रिवेंशन के टिप्स हैं। अगर आपको ओरल थ्रश आता है तो उसकी कोई एंटी फंगल वाली दवाइयाँ है, कभी कभार हम ओरल दवाइयाँ भी देते हैं, या तो टॉपिकल जहाँ पर भी आपको पैच है वहाँ पे हम ये दवाई देते हैं, कभी कभी एंटी फंगल माउथ वॉश भी हम प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये ओरल थ्रश जो ओरल वैरायटी भी है, ये भी कोई इतनी डेंजरस वाली साबित नहीं हो सकती। तीसरी वैरायटी है जो है जेनाइटल कैंडिडियासिस, यानी ये प्राइवेट एरिया में होने वाला इन्फेक्शन है, जिसको मर्दों में हम बैलेनाइटिस कहते हैं और औरतों में होने वाला इसको वजाइनल कैंडिडियासिस कहते हैं। अगर आपको वजाइनल कैंडिडियासिस या तो बैलेनाइटिस है तो आपको क्या हो सकता है, आपको वहाँ पे खुजली हो सकती है, आपको वहाँ पे रेडनेस हो सकता है, सोरनेस यानी दर्द हो सकता है, पेशाब करने के टाइम पे आपको जलन हो सकती है, या तो फिर आपको कोई वाइट कलर का डिस्चार्ज जा रहा है और ये डिस्चार्ज में कुछ बदबू सी आ रही है, तो ये सभी लक्षण वजाइनल कैंडिडियासिस के हो सकते हैं। ठीक है, अभी वजाइनल कैंडिडियासिस को अगर आपको आता है तो अगेन उसका Treatment एंटी फंगल दवाइयाँ है, क्रीम के फॉर्म में भी आती है और टैबलेट्स के फॉर्म में भी हम ये एंटी फंगल वाली दवाइयाँ देते हैं। जितना हो सके उतना जहाँ पे भी अगर आपको एंटी फंगल, आपको फंगस का इन्फेक्शन आया है, उस एरिया को आपको सूखा रखना है, गीला नहीं रखना। जितना ह्यूमिडिटी और वेट मॉइस्चर मिलता है ये फंगस ज़्यादा दे ज़्यादा पनपती है। तो बार बार आपको अगर कोई भी प्राइवेट एरिया में इन्फेक्शन है, बार बार उसको साबुन से और पानी से रगड़े नहीं, साफ़ नहीं कीजिए, उसको जहाँ तक हो सके उसको सूखा रखिए। नायलॉन की या तो फिर ऐसी कोई आर्टिफिशियल फैब्रिक की अंडरवेयर नहीं पहने, आप सादा कॉटन का अंडरवेयर इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना हो सके वो एरिया को साफ़ रखिए। तो ये हो गया जेनाइटल इन्फेक्शन के बारे में। अब चलिए जानते हैं कि जो चौथा वैरायटी है जो सबसे ज़्यादा डेंजर है और कोविड नाइन्टीन के केस में बहुत ही जानलेवा साबित हो सकता है, वो है इन्वेजिव कैंडिडियासिस। इन्वेजिव कैंडिडियासिस खास करके खून के अंदर इन्वेड कर जाता है और इसको कैंडिडेमिया भी कहते हैं। अभी जैसे ही इन्फेक्शन आपके खून के अंदर जाता है तो खून के माध्यम के द्वारा वो आपके शरीर में कहीं पे भी पहुंच सकता है। ठीक है, तो इसके आपको लक्षण क्या आ सकते हैं? आपको बुखार है या तो फिर आपको ठंडी लग रही है, कपकपी हो रहा है, और जहाँ पे भी जिस शरीर के जिस हिस्से में ये इन्फेक्शन पहुँचा है उस प्रकार के symptoms आ सकते हैं। बहुत सी बार ये कैंडिडिया के जो इन्फेक्शन है ये कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन से काफ़ी मिलते जुलते हैं, इसीलिए कभी कभार ये दोनों को सेपरेट करना थोड़ा डिफ़िकल्टी हो सकती है। ये मरीज़ों को भी बुखार आ सकता है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, सीने में दर्द है, चेस्ट पेन है, ऐसे कुछ symptoms आ सकते हैं। तो अगर आपको ब्लड में यानी इन्वेजिव candidiasis होता है तो ये बहुत ही खतरनाक बीमारी हो सकती है, ये आपके लंग्स के अंदर भी जा सकता है। तो इसको हम कैसे जांचते हैं? इसके लिए हम आपका ब्लड का कल्चर करते हैं और ब्लड कल्चर के द्वारा हमें पता चलता है। खास करके जो हॉस्पिटल अस्पताल में जो मरीज़ भर्ती है, ऑक्सीजन का थेरेपी ले रहे हैं या तो वेंटिलेटर पे है, उन केसेस में ये ज़्यादा मोर्टालिटी बढ़ा देता है। तो अगर आपको ब्लड का candidiasis अगर आता है तो उसके लिए आपको आ, क्या Treatment है? इसके लिए एंटी फंगल Treatment है और ये एंटी फंगल हम ज़्यादा करके आईवी यानी इंट्रावेनस उसके इंजेक्शन के द्वारा ही देते हैं। बहुत बार हमने ऐसे भी केसेस देखे हैं कि पेशेंट को कोविड नहीं है लेकिन candidiasis का इन्फेक्शन आया है। तो ये है पहली वैरायटी जो है व्हाइट फंगस की, जिसका नाम है candidiasis. इसके साथ साथ कैंडी और एक व्हाइट फंगस की वैरायटी है जिसको एस्परजिलोसिस कहते हैं। अब चलिए जानते हैं क्या ये एस्परजिलोसिस। एस्परजिलोसिस को मेडिकल भाषा में एस्परजिलस फ्यूमिगेटस भी कहते हैं। ये एक मोल्ड टाइप की फंगस है और ये भी वातावरण में सभी जगह पाई जाती है, चाहे वो घर के अंदर हो या घर के बाहर, हर जगह एस्परजिलस फंगस पाई जाती है। ये एस्परजिलस वाली जो फंगस इन्फेक्शन कैंडिडा के कंपेयर में थोड़ी ज़्यादा डेंजर है, थोड़ी ज़्यादा जानलेवा हो सकती है, क्योंकि कभी हमने ऐसे भी केसेस देखे हैं कि एस्परजिलस वाली फंगस ये दवाइयों के काफ़ी रेजिस्टेंट होती है और इस पर कोई दवाइयाँ काम नहीं करती और ये इसीलिए थोड़ा ज़्यादा डेंजर के रूप में साबित हो सकती है। तो ये जो एस्परजिलस जो फंगस है, ये एक प्रकार का फंगल न्यूमोनिया यानी जो चेस्ट के अंदर, फेफड़ों के अंदर होने वाला एक न्यूमोनिया क्रिएट करता है। एक खास मेडिकल भाषा में एक नया एक टाइप का बीमारी है जिसको कहते हैं सी ए पी ए कापा, जो इसका फुल फॉर्म है COVID nineteen associated pulmonary aspergillosis, यानी कोविड नाइन्टीन के संक्रमण में आने वाला ये एस्परजिलस का जो फंगस का जो इन्फेक्शन है जो हमारे फेफड़ों के अंदर होता है।
आप सबसे पहले एक बात बहुत ही खास ध्यान दीजिए कि जैसे कोविड नाइन्टीन का संक्रमण एक कंटेजियस है, उसी प्रकार फंगल इन्फेक्शन, चाहे वो एस्परजिलस हो या कैंडिडा हो या तो ब्लैक फंगस म्यूकरमाइकोसिस हो, ये कोई भी फंगल इन्फेक्शन कंटेजियस नहीं है, यानी ये एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं जा सकते जब तक कि दूसरे इंसान की इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा कम हो और कॉम्प्रोमाइज स्टेट में हो। ठीक है, तो एस्परजिलोसिस के भी रिस्क फैक्टर्स वही है जो कैंडिडा के है या तो ब्लैक फंगस के है, और जो मरीज ज़्यादा अस्पताल में है, ज़्यादा वेंटिलेटर पे है और जिसका diabetes बहुत ही ज़्यादा अनकंट्रोल में है, उनको ये सभी इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और ये केसेस में उनकी मोर्टेलिटी भी यानी मृत्यु दर भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अभी इस एस्परजिलोसिस के लक्षण क्या है? लक्षण वही है, बुखार आना, कपकपी होना, सांस लेने में दिक्कत होना, सीने में दर्द होना, ये सभी उसके लक्षण हैं। एस्परजिलोसिस को हम कैसे डायग्नोज करते हैं, कैसे इसकी जांच पड़ताल होती है? इसकी जांच पड़ताल कभी-कभार थोड़ी डिफ़िकल्ट इसलिए हो जाती है क्योंकि इसका ये जो इन्फेक्शन है, अगर इसको जानना है तो इसके लिए जो हमें फ्लूइड जो आपके शरीर में से निकालना पड़ता है, जो पानी निकालना पड़ता है, वो फेफड़ों के बहुत नीचे तक रहता है। कभी-कभी इतना नीचे तक वो हमारे जो टेस्टिंग के इक्विपमेंट्स है इतने इक्विप नहीं हो सकते, तो कभी-कभार इसकी जान, जांच पड़ताल थोड़ी डिफ़िकल्ट हो सकती है। अगर जैसे ही वो उसका जो फ्लूइड हम उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं, उसको हम लेबोरेटरी में माइक्रोस्कोप के अंदर टेस्टिंग होती है। दूसरी एक टेस्टिंग है जिसका नाम है फंगल कल्चर। फिर हम जहाँ जो भी आपके टिश्यू में अगर ये फंगस पाई जाती है उसको हम बायोप्सी कर सकते हैं, फेफड़ों का एक्सरे निकाल सकते हैं, सीटी स्कैन कर सकते हैं। दूसरी एक टेस्टिंग है जिसको पीसीआर कहते हैं, जिसको पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, वो टेस्टिंग होती है। फिर खास करके एस्परजिलोसिस के लिए दो खास टेस्ट है, उसमें से पहली है बीटा डी ग्लूकेन एसे और दूसरी है एस्परजिलोसिस गैलेक्टोमैन एंटीजन। ये दो खास एस्परजिलोसिस के लिए ही बनी हुई टेस्टिंग है। तो इस प्रकार हम आपको एस्परजिलोसिस मरीज को है या नहीं उसकी पड़ताल कर सकते हैं। अगर एस्परजिलोसिस का इन्फेक्शन आता है तो उसकी Treatment क्या है? उसकी Treatment एंटी फंगल दवाइयाँ है जो इंजेक्शन के फॉर्म में, इंट्रावेनस के फॉर्म में अस्पताल के भर्ती मरीज को हम देते हैं। वोरिकोनाजोल, इट्राकोनाजोल, इसावुकोनाजोल, ये सभी दवाइयाँ काफ़ी कामरूप आती है। एम्फोटेरिसिन बी है, फिर खास करके कैस्पोफंगिन करके ये सभी दवाइयाँ भी एस्परजिलोसिस पे काम आती है। जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि ये एस्परजिलोसिस की जो फंगस है इसके रेजिस्टेंट केसेस भी बहुत है, यानी ये ऐसे भी केसेस होते हैं जहाँ पे कोई भी दवाइयाँ ये फंगस के ऊपर कारगर नहीं करती और इन केसेस में ही मोर्टेलिटी रेट ज़्यादा बढ़ जाता है।
तो अगर आपको कोई भी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन है तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आप आपका blood sugar को अच्छे से कंट्रोल में रखें। अगर आपको कोविड नाइन्टीन है तो हर एक मरीज़ को अपना blood sugar ज़रूर चेक करते रहना है और अगर आपका blood sugar कभी भी 180 से ज़्यादा बढ़ता है, आप आपके डॉक्टर को ज़रूर बात कीजिए और जितना हो सके आपका blood sugar को कंट्रोल में रखिए। साथ ही साथ खुद ही से सेल्फ मेडिकेशन, खास करके स्टेरॉयड वाली दवाओं का नहीं कीजिए। अगर आप ऑक्सीजन थेरेपी ले रहे हैं तो उसका जो पानी का जो आप इस्तेमाल करते हैं वो भी sterile, distil water, clean water आप इस्तेमाल कीजिए, कोई भी पानी का इस्तेमाल मत कीजिए। जितना हो सके आपके आसपास के आ, एरिया में आप जितनी हो सके उतनी स्वच्छता और हाइजीन मेंटेन कीजिए। बार बार साबुन से अपना हाथ धोइए ताकि आपके हाथ में भी अगर वो इन्फेक्शन है तो आपके शरीर के अंदर वो नहीं पहुंच पाता है। ध्यान रखिए, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण में हमें प्रिवेंशन ही काम में आती है। आज के लिए इतना ही। और भी अगर कोई इंटरेस्टिंग सा टॉपिक आता है जो खास करके diabetes या तो thyroid या उनके मरीजों को कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड खास जानकारी रखनी पड़ेगी तो मैं वापस आपके सामने एक नया वीडियो लेके आऊँगी। तब तक के लिए thank you, नमस्ते।